नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। तो दोस्तों आज आपके लिए लेकर आ चुके हैं MP board class tenth का जो आपका सोशल साइंस का जो पेपर होने वाला है उसका ऐसा पेपर लेकर आए हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप चाहते हैं कि मैं सामाजिक विज्ञान के अंदर अच्छे मार्क्स लेकर आऊँ तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, पूरा वीडियो एंड तक देखना है। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें, क्योंकि दोस्तों पेपर बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो यहाँ पर देखिएगा मैं पेपर लेकर आया हूँ आप सभी के लिए। पहले जो है आपके सामने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे, ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद जरूर करके जाना, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा ज्वारीय ऊर्जा निम्न में से किस प्रकार का संसाधन नहीं है, कौन सा संसाधन नहीं है, तो यहाँ पर जो है वो पुनः पूर्ति योग्य यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न दे रखा है सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बनाया गया है। तो दोस्तों ये सरदार सरोवर बांध जो है वो किस नदी पर बनाया गया है, यानी कि जो नर्मदा नदी है उस पर बनाया गया है, यानी ऑप्शन नंबर दो हमारा आंसर होगा, ठीक है। आप भी अपने आंसर मैच करते जाइए, टिक करते जाइए, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा भारत में वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण कब किया गया, वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण दोस्तों कब किया गया, तो इस प्रश्न का आंसर देना है। तो दोस्तों उन्नीस सौ तिरपन के अंदर किया, कब दोस्तों 1953 के अंदर, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, भारत छोड़ो आंदोलन कब स्टार्ट हुआ था, तो देखिएगा ये शुरू हुआ था यानी कि अगस्त 1942 से, ये हमारा आंसर होगा, ठीक है। दोस्तों अगर आपको MP board से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, मॉडल पेपर और क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना है तो आप गूगल पे सर्च करना दोस्तों R N study Masala dot com, Google या क्रोम ब्राउजर के अंदर सर्च करना है R N study Masala dot com. इसकी लिंक दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, यहाँ पर जो है पेपर वगैरह डाउनलोड कर सकते हैं, तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन अभी विजिट करें। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आपने टेलीग्राम चैनल को अभी तक ज्वाइन नहीं किया है, टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पर आपको उसकी वीडियो वगैरह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वगैरह वहीं पर मिल रहे हैं, तो टेलीग्राम चैनल की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन जरूर से करें। आगे बढ़ते हैं, साइमन जो मिस कमीशन था वो कब भारत आया था, भारत कब आया था साइमन कमीशन, तो यहाँ पर आपको जो बताना है तो ये आया था दोस्तों 1928 के अंदर, यानी कि 1928 के अंदर। आगे बढ़ते हैं, भारत में वयस्क मताधिकार की उम्र कितनी है, तो भारत ये पहले मैंने बता रखा अठारह साल है, ठीक है, जो अठारह साल से ऊपर हो चुके हैं वो जो है वोट देने का अधिकार उनको प्राप्त है। इस तरीके से हमारा जो अगला प्रश्न पूछा गया है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है, जो खाली जगह दे रखी है फिल इन the blanks, इसको फिलअप करना है। क्या दे रखा है दोस्तों यहाँ पर आप देखिएगा, यहाँ दे रखी है रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। ये दे रखा लौह अयस्क किस प्रकार का संसाधन है, लौह अयस्क जो है किस प्रकार का संसाधन है, तो ये आपको बताना है। तो इसका जो आंसर होगा वो अजैव, ठीक है।
तो बच्चों पढ़ाई में डाउट्स आते हैं, सॉल्व नहीं हो पा रहे हैं तो घबराइए मत, इसका सॉल्यूशन है डाउटनट ऐप। जिस भी सवाल में आपको डाउट्स है तो उसकी फोटो क्लिक करनी है, उसे क्रॉप करना है और पाँच सेकंड के अंदर अंदर आपको उसका वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा। यानी अब पूछिए अपने अनलिमिटेड डाउट्स कहीं भी कभी भी। अब चाहे आपका सवाल क्लास छठी से बारहवीं, I T JEE NEET का हो या फिर सीबीएसई, यूपी, बिहार, राजस्थान या अन्य State Board का हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, maths, biology, science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे सिर्फ डाउटनट ऐप पर। साथ ही डाउटनट पर चल रही है क्लास नौवीं से बारहवीं I T JEE NEET की ऑनलाइन क्लासेस, जिसका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों के बच्चे लेकर आए हैं रैंक वन। तो आज ही डाउटनट ऐप इंस्टॉल करो, अपने सभी डाउट्स को भगाओ और टॉप रैंक ले आओ। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का डाउटनट के इस टीचिंग प्लेटफॉर्म पर। तो देखिएगा यहाँ पर हम अनु ठीक है अजैव हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर आप लिख देना अजैव। कोयला उत्पादन में भारत का कितना स्थान है? तो भारत का स्थान दोस्तों कितना है? पांचवा स्थान है। कितना? पांचवा। संविधान की संघ सूची में विषय है, विषय कौन से है संघ संविधान की संघ सूची के अंदर? तो विषय कितने यहाँ पर? सिक्सटी वन, इकसठ है। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर, किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों ये हमारे हो जाएंगे एमपी के अंदर, यानी कि मध्य प्रदेश के अंदर। संगठन मानव विकास रिपोर्ट को कौन प्रकाशित करता है? तो दोस्तों यूएनडीपी जो है ये यहाँ पर करती है, ठीक है, यूएनडीपी जो है ये हमारा आंसर हो जाएगा, संगठन मानव विकास रिपोर्ट। आगे बढ़ते हैं, फिर बात कर दोस्तों गलीशिया में कुलीन वर्ग किस भाषा बोलता था, कैसी भाषा बोलता? पॉलिश भाषा बोलता था, ठीक है ना। छपाई के लिए कंपोज करने वाला क्या कहलाता था? तो छपाई के लिए जो कंपोज करने के लिए वह क्या कहलाता था? तो दोस्तों वह कहलाता था, मैं आपको बता देता हूँ, यानी कि कंपोजिटर। क्या कहलाता था? कंपोजिटर यहाँ पर हमारा आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फिर यहाँ पर आपको दे रखा है सही जोड़ी आपको मिलानी है, यानी कि सही जोड़ियाँ आपको बनानी, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, तो देखिएगा काला हिरण यहाँ पर आपके सामने दे रखा है, इसको कैसे किस तरीके से मिला सकते हैं उस पर भी थोड़ा ध्यान देना है। यानी कि काला हिरण, तो काला हिरण क्या एक संकटग्रस्त संकटग्रस्त प्रजाति है। सीमेंट उद्योग को मिलाना दोस्तों यहाँ पर हमें चूना पत्थर से। स्वर्णिम भारत, सॉरी स्वर्णिम जो चतुर्भुज है ना वो यहाँ पर महा ये जो महाराज यानी कि जो महाराष्ट्र राजमार्ग हो जाएगा वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। स्टेपलर यहाँ पर जो होगा हमारा ऊन को छांटने वाला हो जाएगा। द्वारकानाथ टैगोर जो ये हमारा हो जाएगा यहाँ पर हो जाएगा जहाज निर्माण, और तृतीय क्षेत्र ये हमारा क्या हो जाएगा, एक सेवा हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है, भारत का सर्वाधिक जूट उत्पादक राज्य कौन सा है? जूट उत्पादक राज्य भारत का कौन सा हो जाएगा? तो दोस्तों वो हो जाएगा हमारा पश्चिम बंगाल। कौन सा? पश्चिम बंगाल हो जाएगा। देखिएगा अगले प्रश्न क्या रहा है, जाले बरान क्या था? तो दोस्तों जाले बरान क्या था? तो ये क्या था, एक शुल्क संघ था। क्या था? एक शुल्क संघ था, संघ था जिसमें जर्मनी वगैरह ये शामिल थे। यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये जो है ना वो कहाँ पर हो जाएगा, ब्रुसेल्स के अंदर है। कहाँ पर? ब्रुसेल्स। सिल्क मार्ग से क्या पता चलता है दोस्तों? यानी पश्चिम में जो सिल्क रेशम है वह बहुत ही महत्वपूर्ण है। शपथ पत्र क्या होता है? तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, जिसको भी आंसर चाहिए तो वो आंसर देखिएगा, यहाँ से आप मैच कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर जिस राज्य का अपना कोई धर्म नहीं हो उसे क्या कहते हैं, धर्मनिरपेक्ष, यानी ये हमारा आंसर हो जाएगा धर्मनिरपेक्ष, ठीक है। ये चारों चारों मैंने आपको आंसर बता दिए। आगे बढ़ते हैं, ये दे रखा क्वेश्चन, सत्य और असत्य की पहचान करनी है। रोपण कृषि के द्वारा चाय, कॉफी और रबड़ आदि का रोपण किया जाता था, ये सत्य है। गुटेनबर्ग के पिता शिक्षक थे? नहीं थे दोस्तों। ये भी हमारा अश्वेत आंदोलन उन्नीस सौ छियासी में उभरा नहीं दोस्तों, यानी ये हमारा गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा, ठीक है। प्रथम भारत की प्रथम महिला, यहाँ पर आपको पूछे राष्ट्रपति, महिला राष्ट्रपति, यानी यहाँ पर पूछा क्या कि भारत का जो प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी थोड़ी थी ये तो, इंदिरा गांधी नहीं, यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों? प्रतिभा पाटिल। कौन है दोस्तों? यानी कि प्रतिभा पाटिल हमारा क्या हो जाएगी यहाँ पर आंसर हो जाएगा, लेकिन ये हमारा गलत है। फिर क्या कह रहा है, काठमांडू नेपाल की राजधानी है। हाँ नेपाल की राजधानी है। हॉलमार्क आभूषण की गुणवत्ता को बनाए रखने के लिए प्रमाण है, सही है, ये भी हमारा क्या हो जाएगा, सत्य हो जाएगा। अब प्रमाण देखिए, जैसे अभी कोई जैसे लोहा, लोहे का प्रमाण क्या होता है, लोहे होते हैं ना, उसका प्रमाण होता है, यानी कि मैं बताता हूँ ये उसका प्रमाण होता है, यानी कि यहाँ पर बात करते हैं लोहे का जो प्रमाण होता है, लोहे का, वो लोहे का क्या होता है, यानी कि I S I चिन्ह होता है। क्या I S I चिन्ह होता है? फूड का होता है ना, खाने पीने की जो वस्तु होती है उसका क्या होता है, एफ एस एस ए आई होता है, ये होता है चिन्ह, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखना। और हॉलमार्क जो है वो आभूषण की गुणवत्ता को बनाए रखता है, यानी कि उसकी पहचान का है, यानी क्वालिटी पहचान हो जाएगी। एजेंडा क्या है, ये प्रश्न पूछा गया है। एजेंडा की 21 क्या है, या फिर अथवा वाला दे रखा है, चादर अपरदन किसे कहते हैं, जैव विविधता किसे कहते हैं, अथवा प्रोजेक्ट टाइगर सूचना क्या है, कृषि किसे कहते हैं, भारत में गेहूं की खेती मुख्य रूप से किन किन राज्यों में की जाती है। अब दोस्तों ये बड़े प्रश्न हैं, इन सभी का सॉल्यूशन दोस्तों हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, यहाँ पे लिंक दे रखी है नीचे, वहाँ पर आपको जो वेबसाइट पर इस पेपर का पूरा सॉल्यूशन मिल जाएगा, तो वहाँ पर जाकर भी आप पेपर का फुल सॉल्यूशन डाउनलोड कर सकते हैं। अभी तक दोस्तों आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो अब मैं बता दूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें। फ्लाइंग शटल का क्या अर्थ है, गुमस्ता के दो कार्य लिखिए, पंचांग किसे कहते हैं, सामाजिक अंतर कब सामाजिक विभाजन का रूप लेते हैं, लोकतंत्र की दो विशेषता बताइए, लोकतंत्र किस तरह उत्तरदायी सरकार का गठन करता है, वस्तु विनिमय प्रणाली क्या होती है, यानी कि वस्तु विनिमय विनिमय प्रणाली होती है जिसे कोई अपनी वस्तु का आदान प्रदान, कि जो वस्तु आप दे रहे हैं उसके बदले में आप कुछ ना कुछ आपको वापस से मिल रहा है, तो वह क्या कहती है, वस्तु प्रणाली कहलाती है दोस्तों, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर हमारे यहाँ जैसे कि मैंने कहा कोई व्यक्ति है, ठीक है, ये एक व्यक्ति है, ये भी व्यक्ति है, अब इसके पास कुछ पैसे नहीं, इसके पास धन है, कोई धान की बोरी गेहूँ वगैरह, और ये कोई साहूकार आदमी है, ठीक है। तो ये जो है व्यक्ति थोड़े बहुत गेहूँ की एक मान लो एक इसने बोरी दे दी, इसने दे दी एक बोरी, तो ये क्या करेगा, उस एक बोरी कितना दे देगा, एक हज़ार रुपये वगैरह कितना भी वो, वो, वो इसको दे देगा। यानी कहने का मतलब वस्तु विनिमय प्रणाली इस प्रकार से हो जाएगी। उपभोक्ताओं के शोषण के दो कारण लिखने हैं। उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के निर्माण की आवश्यकता क्यों पड़ी थी, प्रथम विश्व युद्ध के समय भारत का औद्योगिक उत्पादन क्यों बढ़ा। ये सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट आईएमपी क्वेश्चन है, इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपको एग्जाम के लिए। अगर आप एग्जाम के अंदर पास करना है, अच्छे मार्क्स लाने तो इस प्रश्न को जरूर से पढ़ें। लोकतंत्र एक बेहतर व्यवस्था है, समझाना है दोस्तों।
लोकतंत्र के सामने क्या क्या चुनौतियां हैं, और यहाँ पर जो भारत के जो मानचित्र में दर्शाना, ठीक है, तारापुर है, जमशेदपुर है, डिगबोई है, रानीगंज है, या फिर बंगाल की खाड़ी है, अरब सागर, मुंबई या फिर कोलकाता, इन यहाँ पर आपके दे रखा है। उपभोक्ताओं के अधिकारों को समझाना है या फिर उपभोक्ता अपनी एकजुटता का प्रदर्शन कैसे कर सकते हैं, इसको भी यहाँ पर बताना है। भारत में उपभोक्ता आंदोलन की प्रगति का प्रगति की सीमा समीक्षा करनी। तो ये दोस्तों मैंने आपको बताए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। तो दोस्तों आप इन्हें एग्जाम से पहले जरूर पढ़ के जाएं, ये आपके एग्जाम में आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो आज के इस वीडियो के अंदर इतना ही, फिर मिलेंगे आप सभी से नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।